हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I think आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। मैं हूं Vaibhav Dubey और यह है आपका प्यारा सा छोटा सा चैनल MPhy Center. स्टूडेंट्स, आप लोग जानते हैं कि हम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के मैथ की स्टार्ट किया हुआ है और इससे रिलेटेड दो वीडियो ऑलरेडी आ चुकी है। अर्थात जो आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट है उसका बेसिक कॉन्सेप्ट का जो दो वीडियो है, जिसमें हमने आपको संबंध क्या होता है, संबंध के प्रकार जिसमें हमने आपको पढ़ा बताया था, स्वतुल्य संबंध क्या होता है, सममित संबंध क्या होता है, संक्रमक संबंध क्या होता है, इन सब के बारे में डिटेल से बताया हुआ है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। वहां पे जाकर के सबसे पहले उन दोनों वीडियो को देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखेंगे तो बहुत ही हेल्पफुल वो वाली वीडियो लगेगी, क्योंकि वहां पे हमने आपको स्वतुल्य संबंध, सममित संबंध, संक्रमक संबंध क्या होते हैं उसके बारे में बताया था, उससे रिलेटेड ढेर सारे एग्जाम्पल आपको कराए थे। तो उन्हीं पर आज क्वेश्चन करना है, जो आपके एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिया हुआ है उन्हीं पर, यानी कौन सा स्वतुल्य है, कौन सा सममित है, कौन सा संक्रमक है, वही चेक आज आपके एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को करना है। तो अगर आप उस वीडियो को देखे होंगे, समझे होंगे, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत आसान लगेगी और आप कहेंगे यार इतना सरल मैथ होता है तो मैथ ही हम पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो बहुत सरल तरीके से आपको सब कुछ बताएंगे। पहले एक रिक्वेस्ट है कि उस वीडियो को जाइए देखिए, तब इस वीडियो को देखिए। चलिए एक्सरसाइज 1.1 को हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन है, कह रहा है कि आपको नीचे दिखाई भी दे रहा होगा, निर्धारित कीजिए कि क्या निम्नलिखित संबंधों में प्रत्येक स्वतुल्य, सममित तथा संक्रमक हैं। ये आपको चेक करने के लिए बता रहा है कि कौन कौन से स्वतुल्य हैं, सममित हैं, संक्रमक हैं। ये आप चेक करके हमें बताइए। ढेर सारे क्वेश्चन है, टोटल 8 क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएंगे, 9 क्वेश्चन, ठीक है, 9 क्वेश्चन टोटल इसमें है। उन सभी क्वेश्चंस को आज की इस वीडियो में हम लोग कर जाएंगे। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि समुच्चय 1 2 3 से लेकर 14 में संबंध इस प्रकार से परिभाषित है कि r बराबर x y such that three x minus y is equal to zero. देखिए पहला क्वेश्चन का जो पहला सवाल है उसमें एक समुच्चय, एक सेट दिया हुआ है। सेट क्या है? 1 2 3 4 से लेकर के कहां तक, 14 तक। और आपको एक रिलेशन दिया है। रिलेशन कैसा दिया है? Ordered pair x y such that 3x minus y is equal to 0। यहां पे x और y के जो एलिमेंट है वो एक दूसरे से इस संबंध के द्वारा 3x minus y is equal to 0 संबंध के द्वारा जुड़े हुए हैं।
अर्थात रिलेशन क्या है, three x minus y is equal to zero. ये माइनस वाई उधर जाएगा प्लस वाई हो जाएगा, तो y बराबर कितना हो जाएगा, थ्री एक्स। अब देखिए अगर हम x बराबर एक दो तीन चार ऐसे ही रखें तब हमें y के मान मिल जाएंगे। तो x बराबर अगर हम एक रखें तो y का मान तीन गुणे एक यानी तीन मिलेगा। ध्यान से समझिएगा, x बराबर अगर एक यहां रख दें, समीकरण नंबर एक कर देते हैं, x बराबर एक रखेंगे तीन गुणे एक तीन आएगा। अगर x बराबर हम दो रखेंगे तो तीन दूनी छह मिलेगा। X बराबर अगर हम यहाँ तीन रख देंगे तो तीन त्रिका नौ मिलेगा। X बराबर अगर चार रख दे तो चार तीन बारह मिलेगा। अगर हम यहाँ पे x बराबर पांच रख दे सपोज करें तो पांच तिहाई पंद्रह, और पंद्रह इस सेट में नहीं है। ध्यान से समझिएगा हम क्या कर रहे हैं। अगर x बराबर पांच यहाँ पे रख दिया जाता तो पांच तिहाई पंद्रह आता और पंद्रह इस सेट में नहीं है, अर्थात हम x बराबर पांच नहीं रख सकते। रख सकते हैं लेकिन उनका संबंध नहीं बना सकते क्योंकि यहां केवल चौदह तक ही दिया है। तो हम कहां तक रख सकते हैं, एक दो तीन चार, एक रखने पर तीन मिला, दो रखने पर छह मिला, तीन रखने पर नौ मिला, चार रखने पर बारह मिला। अतः हमारे पास जो रिलेशन मिला, रिलेशन वो कैसा मिला, एक का तीन के साथ, एक रखने पर ही तो तीन मिला, एक का तीन के साथ, दो का छह के साथ, दो रखने पर ही तो छह मिला था, तीन का नौ के साथ क्योंकि x बराबर तीन रखने पर y बराबर नौ मिला था, और चार का बारह के साथ। कोई पूछेगा x बराबर पांच क्यों नहीं रखा, तो कहेंगे x बराबर पांच रखने पर y बराबर पंद्रह मिल रहा था जो कि सेट ए में नहीं है। X y दोनों सेट ए के ही एलिमेंट होते हैं। तो रिलेशन हमें, हमने इसको रोस्टर फॉर्म में, ये हमें दिया था समुच्चय निर्माण विधि में, इसको हमने लिख लिया रोस्टर विधि में। रोस्टर विधि में हमें रिलेशन क्या मिला, एक तीन दो छह तीन नौ चार बारह। अब हमें चेक करना है कि कौन सा स्वतुल्य है। सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे स्वतुल्य संबंध है कि नहीं है। तो सबसे पहले स्वतुल्य के लिए पहला क्वेश्चन है, आपको अच्छे से समझा देते हैं। स्वतुल्य के लिए क्या होता है, सेट ए में जितने एलिमेंट हैं, सेट ए में जितने एलिमेंट हैं, इधर भी सेट ए, ए का रिलेशन ए के साथ ही बनता है। जैसे इसमें कितना था, एक दो तीन चार लेकर के कहां तक, चौदह तक। तो इधर भी क्या होता है, एक दो तीन चार से लेकर के चौदह तक। अगर स्वतुल्य संबंध होता तो एक का रिलेशन एक के साथ, दो का रिलेशन दो के साथ, तीन का रिलेशन तीन के साथ, चार का रिलेशन चार के साथ, ऐसे जितने एलिमेंट थे सब अपने आप से संबंध बनाते, तब उसको कहते स्वतुल्य संबंध। यानी ये सेट स्वतुल्य संबंध कहलाता, ये जो रिलेशन है स्वतुल्य संबंध कहलाता इस सेट में अगर एक का संबंध एक से, दो का संबंध दो से, तीन का संबंध तीन से, चार का संबंध चार से बनता।
लेकिन यहाँ एक का संबंध तीन से है, दो का संबंध छह से है, तीन का संबंध नौ से है, चार का संबंध बारह से है। तो क्या ये स्वतुल्य संबंध है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि एक का संबंध एक से नहीं है यहाँ पे, दो का संबंध दो से नहीं है यहाँ पे, तीन का संबंध तीन से नहीं है यहाँ पे, इसलिए यह संबंध स्वतुल्य नहीं है। स्वतुल्य संबंध के लिए कंडीशन होता है एक का एक के, दो का दो से, तीन का तीन से, मतलब जितने एलिमेंट हैं सभी एलिमेंट स्वतः के साथ क्या बनाएंगे? संबंध बनाएंगे। तो कहेंगे ये संबंध स्वतुल्य संबंध नहीं है, ये संबंध कहेंगे स्वतुल्य संबंध नहीं है, संबंध नहीं है। क्यों नहीं है उसको लिखते हैं, क्योंकि ए ए मतलब स्वयं का संबंध स्वयं से, A A does not belongs to R. A A मतलब एक ले रहे थे तो एक, एक एक इसमें नहीं है, दो ले रहे थे तो ये भी दो, ए बराबर दो लेंगे दो दो हो जाएगा ना, दो दो इस आर में नहीं है। तो स्वयं का संबंध स्वयं से अगर होगा तो उसे बोलते हैं स्वतुल्य संबंध, नहीं है इसलिए ये जो रिलेशन दिया हुआ है ये स्वतुल्य नहीं है। दूसरा हमें चेक करना है सममित संबंध। सममित संबंध क्या होता है उस वीडियो में हमने आपको बहुत डिटेल में बताया था। सममित संबंध मतलब जैसे आर आपको दे दिया है, कोई भी संबंध दे दिया है, एक दो, दो एक, तीन दो, यही मान लेते हैं आर दे दिया होता, तो जितने ऑर्डर्ड पेयर हैं सबके व्युत्क्रम आपके पास होने चाहिए। जैसे यहां एक दो है, एक दो, तो दो वाले को पहले लिख दीजिए, एक वाले को बाद, एक दो को लिखिए दो एक, दो एक, अगर इसमें है, ऐसे जितने हैं सब होने चाहिए। एक दो का उल्टा क्या हुआ, दो एक, दो एक क्या इस सेट में है? है, तो इसके लिए पास है, ये सममित बनाएगा। फिर दो एक के लिए चेक करते हैं, दो एक के लिए चेक करेंगे तो दो एक का उल्टा एक दो, एक दो इसमें है, हाँ है, अतः ये भी सममित बनाएगा। ऐसे जितने ऑर्डर्ड पेयर रहेंगे सबके लिए चेक करेंगे, अगर सबके उल्टे इसमें है तो सममित है, किसी एक का नहीं है तो सममित नहीं है। जैसे तीन दो का अगर चेक करें तो तीन दो का उल्टा क्या हो जाएगा, दो तीन, दो तीन क्या इस सेट में है, इस आर में है? नहीं है। दो तीन जब आर में नहीं है तो ये सममित भी नहीं होगा। बात समझ पाए? ऐसे आर दिया हुआ है, आर दिया हुआ है यहां पे, आर देखिए क्या दिया हुआ है, एक तीन, तो एक तीन का उल्टा तीन एक इसमें कहीं दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा है। तो एक तीन का उल्टा तीन एक इसमें होना चाहिए था तब ना सममित होता। दो छह का उल्टा छह दो इसमें होना चाहिए था तब ना सममित होता। तीन का उल्टा नौ तीन इसमें होना चाहिए था, चार का उल्टा बारह इस, बारह चार इसमें होना चाहिए था। मतलब सबके पेयर, जितने पेयर यहाँ पे है सबके उल्टे होने चाहिए थे तब सममित कहलाता। अतः एक का उल्टा एक तीन का उल्टा तीन एक नहीं है, दो छह का उल्टा छह दो नहीं है, अर्थात सममित ये नहीं है, नहीं है। क्यों? क्योंकि A B for every value of, मतलब प्रत्येक मान के लिए A B belongs to R है, ए बी के A B belongs to R है, this implies that B A does not belongs to R. मतलब A B belongs to R है, एक तीन तो इसमें है, लेकिन उसका उल्टा तीन एक, तीन एक आर में नहीं है, इसलिए ये सममित नहीं है। क्या कहेंगे, एक तीन है, तीन एक नहीं है, ए बी तो है लेकिन बी ए इसमें नहीं है, इसलिए ये संबंध सममित भी नहीं है। अब चेक करेंगे संक्रमक संबंध। संक्रमक संबंध ही तो सबसे इंपॉर्टेंट है, यही तो चेक आपको करना है कि संक्रमक कौन सा है, संक्रमक कौन सा नहीं है। तो संक्रमक के लिए क्या तरीका है वो समझिए। जैसे एक सेट आपको आर दे दिया, बहुत डिटेल में हमने आपको बताया था, दो तीन दे दिया, तीन एक दे दिया, ये संक्रमक है कि नहीं ये चेक करना है। तो संक्रमक के लिए कंडीशन ये होता है कि अगर ए बी आर में है, बी सी भी आर में हो, तब देखिए ए बी है बी सी है, ए बी है बी सी है, जो दोनों की आर में है, आर मतलब यही ऑर्डर्ड पेयर इसमें जो है, तो इस बीच वाले को गायब कर दिया जाता है, बी बी जो कॉमन पोर्शन है उनको गायब कर दिया जाता है, ओरे ओरे वाले को ले लेते हैं ए सी, यानी ए सी अगर आर में है, ए सी अगर आर में है, ए सी आर में है, तो वह संक्रमक संबंध कहलाता है। जैसे, जैसे समझिए एक दो है तो लास्ट में इसके क्या है दो, तो दो से स्टार्ट होने वाला देखिए यहां है, दो से स्टार्ट होने वाला जहां जहां है उन सब के साथ कॉम्बिनेशन बनाएंगे, तो दो से स्टार्ट होने वाला यहां है दो तीन, तो इस बीच वाले को क्या करना है, गायब करना है, ओरे ओरे जो बचा एक तीन, तो एक तीन क्या इसमें है, एक तीन इसमें नहीं है, इसलिए ये संबंध संक्रमक नहीं है। ऐसे जितने पेयर हैं सब पेयर के लिए हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, चेक करेंगे, ठीक है ना। बहुत आसान है, अभी सब सवाल देखेंगे आसानी से समझ में आ गया। कल वाला वीडियो देखे होंगे तो ये सब तो बहुत आसान लग रहा होगा, आसानी से समझ जाएंगे, ठीक है ना। तो ऐसे ही संक्रमक संबंध के लिए यहां सवाल हमें संबंध दिया हुआ है क्या, एक तीन दो छह तीन नौ। तो सबसे पहले एक तीन है, एक तीन है, तीन से स्टार्ट होने वाला देखिए कहां है, तीन से स्टार्ट होने वाला यहां है, तीन नौ, बीच बीच को गायब करेंगे, ओरे ओरे क्या बचेगा एक नौ, एक नौ इसमें रहना चाहिए, एक नौ इसमें है नहीं है, नहीं है, इसलिए संक्रमक संबंध भी नहीं है, नहीं है ना, इसलिए संग अगर होता तो इसके लिए आगे के लिए चेक करते हैं, ऐसे ही सब के लिए चेक करेंगे। यहाँ पहले के लिए ही संक्रमक संबंध नहीं है तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे हमें लिखना चाहिए संक्रमक संबंध नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि A B belongs to R, B C belongs to R, this implies that A C, देखिए बी बी को छोड़ेंगे और ओरे लेंगे, A C does not belongs to R. पहले ही कंडीशन के लिए आप चाहे तो सॉल्व करके दिखा सकते हैं। एक तीन आर में है, फिर तीन नौ आर में है, लेकिन एक नौ आर में नहीं है। एक नौ आपको कहीं दिख रहा है, इसलिए ये संक्रमक भी नहीं है। तो जो पहला क्वेश्चन था, पहले का पहला, वो हमने आपको थोड़ा डिटेल में समझाने का प्रयास किया है। ये स्वतुल्य भी नहीं है, सममित भी नहीं है, संक्रमक भी नहीं है। स्वतुल्य के लिए सबका रिलेशन एक दूसरे के साथ होना चाहिए, सममित के लिए उसका उल्टा होना चाहिए, और संक्रमक के लिए ये कंडीशन है। ओके, आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। नोट कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। अभी तो हम लोगों ने ये सब डेफिनेशन के रूप में देखा, अभी आगे बहुत डिटेल में देखेंगे, नोट कर लीजिए। चलिए इसके आगे हम लोग नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहले का दूसरा। करा कि प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय n में r x y such that y बराबर x प्लस फाइव तथा x is less फाइव द्वारा परिभाषित है संबंध आर। ठीक है ना। अब चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। आसान आसान क्वेश्चन है, आसानी से समझेंगे तो सब कुछ समझ में आएगा, कोई दिक्कत यहाँ पे आपको नहीं होगी। चलिए क्वेश्चन नंबर पहले का दूसरा, सबसे पहले रिलेशन जो दिया है ना, जो संबंध समुच्चय निर्माण विधि में दिया है उसको आप रोस्टर विधि में लिखिए। रोस्टर विधि में कैसा लिखा जाता है पहले लेक्चर में हमने आपको बता दिया था, इसीलिए तो कह रहे हैं उन लेक्चर को देख के आएंगे तो इसको आप आसानी से समझ पाएंगे। देखिए क्या करा है, एक रिलेशन दिया है, रिलेशन आर बराबर दिया है एक्स वाई, ठीक है ना, और सच डेट वाई बराबर एक्स प्लस फाइव, और x का जो मान है, x जो है and x is less than four, और जो x है वो करा है कि प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है। x प्राकृतिक संख्या अर्थात एक होगी, दो होगी, तीन होगी, चार होगी, पांच होगी, लेकिन यहां x का मान चार से छोटा लेना है, x का मान क्या चार से छोटा लेना है। कहेंगे कि चूंकि x is less than four X का मान चार से छोटा है तो x का मान चार से छोटा है तो x का कौन कौन सा मान रख सकते हैं, एक दो तीन। जीरो नहीं ले सकते, माइनस नहीं, प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर कहा है, प्राकृतिक संख्या एक से स्टार्ट होती है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, लेकिन यहाँ कह दिया चार से छोटा, इसलिए हम कौन सा ले रहे हैं, एक दो तीन। अच्छा, यहाँ संबंध क्या दिया हुआ है, y बराबर दिया हुआ है x प्लस पांच, y बराबर कितना दिया हुआ है, x प्लस पांच। X बराबर एक रखने पर हमें देखिए x बराबर क्या रखते हैं, एक दो तीन, यही रख सकते हैं, इसके अलावा कुछ तो नहीं रख सकते। तो एक दो तीन रखने पर y बराबर क्या मिल जाएगा बताइए, x बराबर एक रखेंगे तो एक पांच एक छह मिलेगा, x बराबर यहाँ एक रखेंगे तो y बराबर छह मिलेगा, x बराबर दो रखेंगे तो y बराबर सात मिलेगा, x बराबर अब कितना रखते हैं तीन, तो पांच तीन आठ, y बराबर आठ मिलेगा। यानी एक का संबंध छह से, दो का संबंध सात से, तीन का संबंध आठ से हो रहा है। और कोई संबंध मिल रहा है तो जो रिलेशन हम लोग बनाएंगे बताइए, एक का संबंध छह से, एक का सॉरी दो का संबंध सात से, तीन का संबंध आठ से है। अब आपसे पूछेगा स्वतुल्य है, स्वतुल्य है, देखिए स्वतुल्य है, पहला कंडीशन पूछेगा, पहला सवाल है स्वतुल्य नहीं है, साफ साफ दिख रहा है। क्यों नहीं है? एक का संबंध एक से होना चाहिए था, दो का संबंध दो से होना चाहिए था, तीन का संबंध तीन से होना चाहिए था, लेकिन यहां पे ऐसा कोई भी कुछ देख नहीं रहा है। एक का संबंध देखिए स्वतुल्य नहीं है क्योंकि इसके पहले वाला हमने डिफिनीशन के रूप में लिखा था, यहां पे अब लिख रहे हैं क्योंकि एक एक दो दो तीन तीन does not belongs to R, ये सब आर में नहीं है, इस रिलेशन में नहीं है। रिलेशन स्वतुल्य संबंध कहता है कि जो सेट है वो स्वयं से संबंध बनाए, एक का संबंध एक से हो, दो का संबंध दो से हो, तीन का संबंध तीन से हो, तब उसको स्वतुल्य कहेंगे। तो यहाँ एक का संबंध एक से नहीं, एक का संबंध छह से है, दो का संबंध सात से, तीन का संबंध आठ से है, ऐसा कोई संबंध ही नहीं मिल रहा है जहां एक का एक से, दो का दो से, तीन का तीन से हो, इसलिए स्वतुल्य नहीं है। दूसरा हम चेक करते हैं सममित, सममित संबंध। तो सममित संबंध के लिए हमने आपको बताया था उल्टा, जैसे यहाँ एक छह है तो छह एक रहना रहना चाहिए इसमें, तो एक छह का उल्टा छह एक कहीं दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा है, तो सममित भी नहीं है, तो सममित संबंध नहीं है। क्यों? क्योंकि अब आप प्रत्येक के लिए लिख सकते हैं, जैसे डिफिनीशन हमने शुरू शुरू में बताया था पहला क्वेश्चन, वैसे भी लिख सकते हैं। आप ऐसे लिख सकते हैं कि एक छह बिलोंग्स टू आर है, दिस इंप्लाइज दैट उसका उल्टा छह एक, एक छह का उल्टा छह एक does not belongs to R. ऐसे ही दो सात तो आर में है, दो सात तो आर में है, लेकिन दो सात का उल्टा सात दो आर में नहीं है। ऐसे ही बताइए तीन आठ है तो तीन आठ का उल्टा आठ तीन हो जाएगा क्या? आठ तीन भी आर में नहीं है, इसलिए ये सममित नहीं है। अगर ये सब आर में होती तब तो सममित होता, ठीक है ना। इसके बाद चौथा, सॉरी तीसरा, तीसरा हमसे करा है संक्रमक संबंध। चेक करते हैं संक्रमक संबंध है कि नहीं है। तो संक्रमक संबंध के लिए हमने आपको बताया था कि दो पेयर लेते हैं, जैसे एक दो है, दो तीन है, तो यहाँ पहला पेयर कौन है, एक छह, तो छह से स्टार्ट होने वाला इसमें कहीं है। देखिए इसका लास्ट है छह, तो हमें क्या करना है, छह से स्टार्ट होने वाला खोजना है, तो छह से स्टार्ट होने वाला नहीं है, तो इसके लिए तो चेक नहीं कर सकते, तो जिसके लिए चेक नहीं कर सकते उसको पास माना जाएगा, ये संक्रमक होने देगा। इसको क्यों पास हमने कहा बताइए, हमने कहा एक छह, अब संक्रमक चेक करने के लिए छह से स्टार्ट होने वाला देखते हैं। जैसे संक्रमक में ऐसे ही नहीं कहते एक छह था फिर छह आठ होता तो बीच वाले को गायब करते, ओरे ओरे जो था एक आठ उसको चेक करते उसमें है कि नहीं है। लेकिन यहां तो छह से स्टार्ट होने वाला, इसके लास्ट में छह है, अब छह से स्टार्ट होने वाला खोजेंगे ना, छह से स्टार्ट होने वाला है ये नहीं है, जब नहीं है तो उसको पास मानेंगे। फिर दो सात के लिए चेक करते हैं, दो सात लास्ट में क्या है, सात है, तो सात से स्टार्ट होने वाला देखिए यहाँ एक दो तीन से स्टार्ट है, सात से स्टार्ट होने वाला है ये नहीं है, जब सात से स्टार्ट होने वाला नहीं है तो उसको भी पास मानेंगे। जिसका पेयर नहीं मिल रहा है, जिसका जोड़ा नहीं मिल रहा है, उसको पास माना जाएगा। तीन आठ, इसके लास्ट में क्या है बताइए, आठ है, तो आठ से स्टार्ट होने वाला कहीं है नहीं है, तो इसका भी पास माना जाएगा। अर्थात इन तीनों का पेयर कहीं मिला नहीं है, इसलिए ये क्या है, संक्रमक संबंध है। ये क्या है, संक्रमक संबंध है। कैसे है समझ पाए कि नहीं, इनका पेयर हमें नहीं मिला इसलिए हमने कहा कि ये संक्रमक। अगर इनका पेयर मिलता, सात से स्टार्ट होने वाला मिलता, तो वो जो संक्रमक बनाती, बीच को गायब करके ओरे ओरे को लिखते, वो इसमें होना चाहिए था। अगर होता तो कहते संक्रमक, नहीं होता तो नहीं होता, लेकिन इनका पेयर ही नहीं है। जब पेयर ही नहीं है तो क्या चेक करेंगे, तब तो पास मानेंगे ना। नोट कर लीजिए क्वेश्चन नंबर दूसरे को। आसान आसान सवाल है, बहुत आसानी से आपको समझाएंगे, सब कुछ समझ में आ जाएगा, कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं होगी। नोट कर लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं। आसान आसान क्वेश्चंस हैं, बहुत मजेदार हैं, सब कुछ आपको समझ में आएगा, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि समुच्चय ए बराबर एक दो तीन चार पाँच छः R X Y such that Y भाज्य है यक्स से, इस प्रकार परिभाषित संबंध आर है। देखिए ए बराबर दिया है एक दो तीन चार पाँच छः। थोड़ा समझिएगा इस क्वेश्चन को। और संबंध आर बराबर क्या दिया है? संबंध आर बराबर दिया है ordered pair X Y such that Y भाज्य है एक्स से, वाई भाज्य है एक्स से, मतलब हमें ऐसा ऑर्डर्ड पेयर बनाना है जिसमें वाई वाला एक्स से कट जाए। ऐसे समझिए, इधर ए है, इधर भी क्या होगा, ए होगा। ए का संबंध ए से बनाते हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच है, छह है, एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच है, छह है। अब कह रहा है कि y वाला, ये देखिए x होता है, ये क्या होता है, y होता है। Y वाला मतलब ये x से, मतलब इससे कट जाए, मतलब एक को चेक करते हैं क्या एक एक से कटेगा, हाँ कटेगा, तो एक का रिलेशन एक से बनेगा। मतलब ये सब कटने चाहिए, किससे, इससे कटने चाहिए, तब वो रिलेशन बनाएंगे। तो इधर आर हम बनाते हैं, आर हम बनाते हैं, वाई वाला इससे कटना चाहिए, वाई भाज्य है एक्स से, तो वाई वाला ये है, एक्स वाला ये है, तो वाई इससे कटना चाहिए, तो वाई ये एक है, एक एक से कटेगा, कटेगा, इसलिए एक का संबंध एक से बनेगा। क्या एक दो से कटेगा? नहीं कटेगा। तीन से कटेगा? नहीं कटेगा। चार से कटेगा? नहीं कटेगा। पांच से कटेगा? नहीं कटेगा। छह से कटेगा? नहीं कटेगा। तो इसलिए एक का संबंध इन सबसे नहीं बन सकता। ठीक है, अब बात करते हैं दो। दो एक से कटेगा, कट जाएगा। देखिए दो एक से नहीं कट जाएगा, कट जाएगा, इसलिए दो का संबंध, सॉरी एक का संबंध, पहले एक्स वाले लिखते हैं फिर वाई वाले, इसलिए एक, एक हो जाएगा, दो हो जाएगा। समझ पाए कि नहीं? अब दो और किससे कटेगा बताइए? दो से भी कट जाएगा। वाई वाला कटना चाहिए ना एक्स वाले से, तो ये कटेगा, यानी दो का संबंध देखिए, एक का संबंध एक से बना, एक का संबंध दो से भी बना, एक का संबंध दो से बना, और दो का संबंध भी दो से बना, क्योंकि दो इस दो से कट जाएगा। तो हमने क्या लिख दिया, दो दो। क्या दो इसके अलावा इन किसी से कटेगा? नहीं कटेगा, तो छोड़ देते हैं। अब तीन को स्टार्ट करते हैं। तीन एक से कटेगा, कट जाएगा। तीन बताइए एक से नहीं कटेगा, एक के पहाड़ में तीन नहीं आएगा, कट जाएगा, यानी एक तीन हुआ। पहले यक्स वाले को लिखते हैं तो एक का संबंध तीन से बना। क्या तीन दो से कटेगा? नहीं कटेगा, तो तीन दो को संबंध नहीं बनाएंगे। तीन तीन से कटेगा, सबके लिए चेक करेंगे तो तीन तीन से कट जाएगा, तीन का संबंध तीन से बना गया। अब क्या तीन चार पाँच छह से कटेगा? नहीं कटेगा। अरे चार का भाग तीन में देंगे, कटेगा? नहीं कटेगा, इसलिए इसे और छोड़ देते हैं। अब चार से स्टार्ट करते हैं, तो चार मतलब वाई वाला यक्स से कटना चाहिए, ठीक है, तो y क्या है चार, चार एक से कटेगा, कट जाएगा, एक चार बना। पहले यक्स वाले को ऐसा नहीं चार एक लिखेंगे, नहीं, इसको लिखना है पहले यक्स वाले को फिर वाई वाले को लिखना है। तो एक का संबंध चार से बना, चार देखिए दो से भी कट जाएगा, चार दो के पहाड़ा में चार आएगा तो दो चार हो जाएगा। ठीक है, फिर चार तीन से नहीं कटेगा लेकिन चार चार से कट जाएगा तो चार चार भी हो जाएगा। अब चार पांच से भी नहीं कटेगा, चार छह से भी नहीं कटेगा, तो इसके लिए छोड़ देते हैं। अब चेक करते हैं पांच पांच से कट, पांच के लिए चेक करते हैं इन सब में से किससे कटेगा, तो पांच एक से कट जाएगा यानी एक पांच होगा। पांच दो से नहीं कटेगा, पांच तीन से नहीं कटेगा, पांच चार से नहीं कटेगा, पांच पांच से कटेगा, तो पांच पांच से कटेगा, इसलिए हमने लिख दिया पांच पांच। पांच छह से भी नहीं कटेगा इसलिए इसको हमने छोड़ दिया। अब छह को लेते हैं, छह देखिए एक से कट जाएगा, एक छह, पहले यक्स वाले को, छह दो से भी कट जाएगा, दो तिहाई छह होता है। छह देखिए तीन से भी कट जाएगा, तीन दूनी छह होता है, तो ये भी संबंध जो जो कटेंगे उसी को लिखना है। छह चार से नहीं कटेगा, छह पांच से नहीं कटेगा, छह छह से कट जाएगा, छह छह हो गया। ध्यान से समझ पाया कि नहीं? ये रिलेशन हमें मिला। ये जो इतना छोटे में लिखा था ना, ये इतना बड़ा में है, ये जो इतने छोटे में लिखा था ये इतने बड़े में है, ये रिलेशन वास्तव में दिया है। ठीक है ना। तो एक का संबंध एक से है, दो से है, तीन से है, एक का संबंध पांच से होगा, एक का संबंध छह से होगा, दो का संबंध दो से है, दो का संबंध चार से नहीं होगा। ठीक है ना। इस प्रकार से हमने टोटल छह का छह से भी होगा, पांच का पांच से होगा, चार का चार का होगा। ठीक है, वहां पे हमने डिटेल में लिख दिया है, फिगर की कोई भी जरूरत अब आपको नहीं मिलेगी, केवल समझाने के लिए था। अब देखिए हमें चेक करना है स्वतुल्य, स्वतुल्य संबंध है कि नहीं है। तो स्वतुल्य संबंध के लिए हमने बताया था जितने एलिमेंट हैं सब एलिमेंट अपने आप से रिलेशन बनाए, एक का एक से हो, दो का दो से हो, तीन का तीन से हो, चार का चार से हो, पांच का पांच से हो, छह का छह से हो। तो हेरते हैं, एक का एक से संबंध है, दो का दो से संबंध है, तीन का तीन से संबंध है, चार का चार से संबंध है, पांच का पांच से संबंध है, छह का छह का संबंध। एक्स्ट्रा जो है उनको छोड़ दीजिए, उनको तो लेना ही नहीं है। जितना एलिमेंट ए में है सब अपने आप से संबंध बनाए हैं कि नहीं है। एक्स्ट्रा है तो और अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, एक्स्ट्रा हमें दिक्कत नहीं करते हैं, लेकिन जितने हैं वो अपने आप से संबंध बनाएंगे तो उसको स्वतुल्य संबंध कहेंगे। तो एक का एक से, दो का दो से, तीन का तीन से, चार का चार से, पांच का पांच से, छह का छह से संबंध है, अतः स्वतुल्य संबंध है, क्योंकि, क्योंकि A A belongs to R, मतलब जितने एलिमेंट हैं सब आर में है, जित इस सेट ए के जितने एलिमेंट हैं, या फिर ऐसे कहिए यक्स वाई कहा है तो यक्स वाई कहिए, ठीक है, X Y belongs to R for every value of X Y belongs to A. X Y किस सेट के एलिमेंट हैं? ए की, तो एक का एक से, दो का दो का, तीन से तीन से चार, स्वतुल्य के लिए मतलब जितने सेट में एलिमेंट हैं सब अपने आप से संबंध बनने चाहिए।
अब चेक करते हैं सममित के लिए। सममित संबंध के लिए हमने आपको बताया था जब ढेर सारा दिया हो तो एक ट्रिक या फिर आपको ऐसे ही हमेशा चेक करना है, जो स्वतुल्य वाले हैं उनको कट कर दीजिए। उनको क्या करना है, कट करना है। तो स्वतुल्य वाले को हमने क्या कर दिया, कट कर दिया। इनको चेक ही नहीं करना होता। देखिए सममित संबंध हो और संक्रमक संबंध चेक करते समय जो स्वतुल्य वाले संबंध हैं उनको चेक मत करिए, वो ऑटोमेटिक रहते हैं, वो केवल आपका काम बढ़ाने के लिए है, उनको चेक करने की जरूरत नहीं है। तो एक का एक से, दो का दो से, तीन का तीन से, चार से चार से जो संबंध थे उनको हमने क्या किए, कट कर दिए। अब बाकी जो बचे हैं उनको चेक करनी है। देखिए एक, देखिए सममित के लिए हमने बताया है उल्टा होना चाहिए, तो एक दो, दो एक देखिए कहीं है, दो एक कहीं है, कहीं नहीं है। ध्यान से देखिए यहां क्या है, यहां एक दो है, एक दो का उल्टा दो एक यहां होना चाहिए था, इसमें दो एक नहीं है, इसलिए सममित संबंध नहीं है। क्यों कि एक दो तो आर में है लेकिन इसका उल्टा दो एक आर में नहीं है, इसलिए यह सममित संबंध नहीं है। अब चेक करते हैं संक्रमक संबंध के लिए। अब किसके लिए चेक करते हैं, संक्रमक संबंध के लिए। इसी में थोड़ा काम बढ़ता है लेकिन बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। हमने बताया संक्रमक संबंध में जो स्वतुल्य वाले हैं कट कर दीजिए, हमने कट कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बचे, बचे के लिए चेक करते हैं। यहां क्या है, एक दो, तो एक दो मतलब दो से स्टार्ट होने वाले को खोजिए। दो से स्टार्ट होने वाला कहां है, यहां है, तो दो चार है, है ना, मिल गया ना। नहीं मिलता कोई तो पास मानते, नहीं मिलता तो पास मानते। तो एक चार बीच बीच वाले को हटाइए, ओरे ओरे वाला एक चार, क्या एक चार इसमें कहीं है, एक चार यहां है, ध्यान से देखिए यहां है, तो इसका, इसका कॉम्बिनेशन यहां है, इसलिए इस और इसके साथ ये संक्रमक है। ध्यान समझिए, एक दो दो चार का कॉम्बिनेशन हमारे पास आया एक चार, एक चार यहां पे है, अर्थात इस और इस पेयर के लिए ये संक्रमक है। और आगे चेक करते हैं क्या कहीं दो से स्टार्ट है, देखिए यहां दो से स्टार्ट है। अब एक दो दो छह, जितने दो से स्टार्ट होंगे सबके लिए चेक करेंगे, ऐसा नहीं इसके लिए चेक कर दिए छोड़ देते आगे बढ़ जाएंगे, नहीं, जितने दो से स्टार्ट है सबके लिए। तो यहां एक दो और दो से स्टार्ट होने वाला कहा था, इसके लिए चेक कर लिए, यहां है दो छह। अब क्या करेंगे बताइए, दो दो कट हो जाएगा, बीच वाला क्या बचेगा, एक छह। तो एक छह देखिए कहीं है, एक छह एक छह एक छह कहीं पे है कि नहीं है, एक छह यहां पे है, ध्यान से देखिए यहां पे है, तो ये यहां पे मिला, इसलिए ये क्या है, संक्रमक है। नहीं रहता तो कह देते संक्रमक नहीं है। तो दो छह के लिए भी हमने टेस्ट कर लिया, और दो से स्टार्ट होने वाला कहीं है नहीं है, तो दो से स्टार्ट होने वाले केवल दो थे और दोनों के लिए हमने चेक किया तो वो क्या बना रहे थे, संक्रमण। क्यों? क्योंकि उनके जो पेयर मिले वो इसमें थे, एक चार एक छह इसमें थे। इसके लिए चेक ही नहीं करना है, ये ऑलरेडी पास माना जाता है स्वतुल्य वाला। एक तीन के लिए चेक करते हैं, तो एक तीन यानी तीन से स्टार्ट होने वाला देखेंगे, तीन से स्टार्ट होने वाला देखिए, तीन से स्टार्ट होने वाला यहां है, तीन से स्टार्ट होने वाला यहां है, तो तीन छह बीच बीच वाले को गायब करेंगे तो क्या मिलेगा, एक छह, तो एक छह इसमें है, यहां है, इसलिए ये ये पेयर भी संक्रमक बना रहा है। एक तीन तीन छह, एक तीन तीन छह, एक छह आया है, इसमें संक्रमक है, और तीन से स्टार्ट होने वाला इसमें कहीं नहीं है तो छोड़ देते हैं, ये भी पास माना जाएगा। अब एक चार के लिए स्टार्ट करते हैं, यहां पे एक चार, अब चार से स्टार्ट होने वाला खोजते हैं, तो एक चार देखिए चार से स्टार्ट होने वाला कहां पे है, चार से स्टार्ट होने वाला कहीं नहीं है। ध्यान से देखिए एक चार है और चार से स्टार्ट होने वाला, शुरू होने वाला कहीं नहीं है। ये मत कहिए यहां है, ये तो कट कर दिए ना, इसको खोजने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना। तो एक चार, सॉरी दो चार था, यहाँ एक चार था, एक चार से स्टार्ट होने वाला कहीं नहीं है, कहीं नहीं है, तो इसको क्या मानेंगे, पास मानेंगे। जिसका पेयर ही नहीं मिला उसको क्या मानेंगे, पास मानेंगे। अब दो चार को देखते हैं, दो चार मतलब लास्ट में क्या है, चार है, तो चार से स्टार्ट होने वाला अभी अभी हमने खोजा कहीं नहीं था, तो कहीं नहीं था, तो इसको भी क्या माना जाएगा, पास माना जाएगा। चार से स्टार्ट वाला है ही नहीं है ना, तो पास होगा। फिर एक पांच, एक पांच यानी इसके लास्ट में क्या है, पांच है, तो पांच से स्टार्ट होने वाला खोजते हैं, पांच से स्टार्ट होने वाला कहीं नहीं है, पांच से स्टार्ट खोजने नहीं है स्टार्ट होने वाला, तो इसको भी क्या मानेंगे, पास मानेंगे। एक छह, छह से स्टार्ट होने वाला, तो छह से स्टार्ट होने वाला कोई नहीं है, इसको भी क्या मानेंगे, पास मानेंगे। छह से स्टार्ट होने वाला है ये नहीं, उसका पेयर ही नहीं है, तो कहां से बनाएंगे, जब नहीं है तो उसको मानेंगे पास। तो ये हमारे पास क्या आ गया, पास। दो छह, फिर छह से, छह से स्टार्ट होने वाला, तो छह से स्टार्ट होने वाला नहीं है, क्योंकि अभी अभी हमने चेक किया ना, इस किसी का पहला है ये नहीं है छह, तो पास। ऐसे तीन छह, ये भी लास्ट में छह है, इसका भी छह से स्टार्ट होने वाला नहीं मिलेगा, इसलिए ये क्या होगा, पास होगा। अर्थात सभी देखिए सबके ऊपर टिक लग गया है, अर्थात सब संक्रमक होने दे रहे हैं, अतः यह संक्रमक संबंध है। एक ऐसा संबंध है, संक्रमक संबंध है। समझ पाए, संक्रमक संबंध है। क्यों है? क्योंकि, क्योंकि A B belongs to R, B C belongs to R, this implies that A C belongs to R. For every value of A B C belongs to A, A B C किसका एलिमेंट है? ए का एलिमेंट है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बढ़िया था। इस क्वेश्चन को देखने के बाद आपके जो डाउट होंगे ना वो क्लियर हो जाएंगे, कोई क्वेश्चन कहीं से भी नहीं बचेगा। I hope आप समझ गए होंगे, परेशानी आपको कहीं से भी नहीं होगी। नोट कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। कराया कि समस्त पूर्णांकों के समुच्चय जेड में आर बराबर X Y, X minus Y एक पूर्णांक द्वारा परिभाषित संबंध आर है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है। देखिए कितने सरल सरल क्वेश्चन है, लेकिन कॉन्सेप्ट जो पहला वाला वीडियो था अगर आपने देखा होगा, दूसरा वाला वीडियो देखा होगा, तब तो ये बहुत आसान आपको लग जाएंगे। ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, पहले का चौथा, कहा कि जेड जो है वो क्या है, पूर्णांकों का समुच्चय है। तो अगर हम आपसे जेड के बारे में पूछे तो जेड क्या होता है, पूर्णांक, यानी कि माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, ये सभी जेड में आ जाते हैं। मतलब एक पूर्ण अंक, पूरा पूरा अंक, चाहे प्लस में हो चाहे माइनस में हो, जीरो के साथ पूर्णांक कहलाता है। तो पूर्णांक क्या होता है, चाहे प्लस में हो माइनस में हो नहीं फर्क पड़ता, बस पूर्ण अंक होना चाहिए। एक, दो, तीन, दस, बीस, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हजार, इस रूप का होना चाहिए, तो उसको बोलेंगे पूर्णांक। तो रिलेशन हमसे क्या बोला, रिलेशन बोला कि X Y such that X Y such that X minus Y एक पूर्णांक है, एक्स माइनस वाई एक पूर्णांक है। अब देखिए ये सवाल कितना सरल है, एक पूर्णांक है। अब हमें सबसे पहले चेक करना है स्वतुल्य के लिए। हमें क्या चेक करना है, स्वतुल्य के लिए। अब देखिए स्वतुल्य के लिए आप यक्स वाई कुछ देखिए, स्वतुल्य के लिए सेम सेम होता है। अगर एक लेंगे, यक्स एक लेंगे तो दूसरा वाला भी क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो कोई भी आप ऑर्डर्ड पेयर ले लीजिए, कोई भी ऑर्डर्ड पेयर आप ले लीजिए। जैसे हम ले लेते हैं तीन तीन, यही स्वतुल्य होगा, तीन का रिलेशन तीन से होता। देखिए इसी में से कोई एलिमेंट लेना है, आप इसी में से ही एलिमेंट ले सकते हैं, चाहे माइनस दस माइनस दस ले लीजिए, सौ दो सौ ले लीजिए, पाँच सौ आठ सौ ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए। जैसे हमने ले लिया तीन तीन, तो तीन तीन का मतलब है तीन माइनस तीन, तीन तीन का मतलब क्या है, तीन माइनस तीन। देखिए यक्स वाई का मतलब है कि यक्स माइनस वाई, तो तीन तीन का मतलब है तीन माइनस तीन, यानी तीन माइनस तीन क्या है, एक पूर्णांक है। तीन माइनस तीन एक पूर्णांक है।
और तीन माइनस तीन मतलब जीरो, जीरो क्या होना चाहिए, एक पूर्णांक होना चाहिए। अगर पूर्णांक है तो स्वतुल्य है, पूर्णांक नहीं है तो स्वतुल्य नहीं है। तो देखिए जीरो इस जेड में है कि नहीं, पूर्णांक वाले में जीरो है कि नहीं है, तो जीरो भी एक पूर्ण अंक होता है, पूर्णांक होता है, अतः स्वतुल्य। ऐसे आप कोई भी एलिमेंट ले लीजिए, जैसे हम आपको एक और दिखा देते हैं, जैसे हम माइनस वाला ले लेते हैं, तो माइनस पाँच माइनस पाँच ले लेते हैं, तो यहाँ ऑर्डर्ड पेयर यक्स वाई होता है, तो यक्स माइनस वाई एक पूर्णांक कहलाता है। रिलेशन दिया कि अगर ऑर्डर्ड पेयर यक्स वाई है तो यक्स वाई यक्स माइनस वाई क्या कहलाएगा, एक पूर्णांक। तो यहाँ माइनस पाँच माइनस पाँच, तो माइनस पाँच माइनस माइनस पाँच एक पूर्णांक होना चाहिए। अरे यक्स की जगह माइनस पाँच रख देते हैं, वाई की जगह भी क्या रख देते हैं, माइनस पाँच, तो क्या हो जाएगा बताइए, माइनस पाँच ये, फिर माइनस माइनस पाँच ये वाला क्या है, एक पूर्णांक है। चेक करते हैं पूर्णांक है कि नहीं है। अगर पूर्णांक है तो स्वतुल्य है, पूर्णांक नहीं है तो स्वतुल्य नहीं है। माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा। एक पूर्णांक है, चेक कर लेते हैं, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, पूर्णांक है कि नहीं है, ये इससे कैंसिल, जीरो आया तो जीरो एक पूर्णांक है। तो देखिए जीरो आ रहा है, मतलब स्वतुल्य संबंध के लिए ये जो रिलेशन डिफाइंड है ये हमेशा जीरो देगा, और जीरो क्या होता है, पूर्णांक होता है, अतः ये स्वतुल्य है। बताइए जीरो एक पूर्णांक है ना, तो इसी में आ रहा है ना, तो ये स्वतुल्य है कि नहीं है। अगर जीरो पूर्णांक न होता तो स्वतुल्य न होता, इस कंडीशन को सेटिस्फाइड नहीं करा। अतः हम लोग कहेंगे कि ए ए बिलोंग्स टू आर, ठीक है ना, A A belongs to R हो रहा है for every value of A belongs to Z. A का प्रत्येक मान जो जेड में है उसके लिए बिलोंग्स टू आर सेटिस्फाइड हो रहा है। जीरो देखिए जो भी आए, रिजल्ट जो भी आए इसमें रहना चाहिए, तब कंडीशन सेटिस्फाइड कहलाएगा। चलिए दूसरा देख लेते हैं हम लोग किसके लिए, सममित के लिए। दूसरा हम किसके लिए चेक करते हैं, सममित के लिए। देखिए कितनी आसान है, सममित के लिए चेक कर लेते हैं। सममित के लिए कहता है कि प्रत्येक का उल्टा होना चाहिए, ठीक है। जैसे हमने कोई भी ऑर्डर्ड पेयर इसी में से बना लिया, कोई भी ऑर्डर्ड पेयर बना लिया, ठीक है ना, इस प्रकार से। जैसे ले लिया हमने चार तीन, तो चार तीन का मतलब होता है चार माइनस तीन। चार तीन का मतलब यहां से अगर लेंगे तो क्या होगा, चार माइनस तीन एक पूर्णांक है, चार माइनस तीन एक पूर्णांक है, यही नहीं होगा। जैसे हम आ, जैसे हमने चार तीन लिया, आप कोई भी पेयर ले लीजिए, कोई भी पेयर ले लीजिए, किसी भी पेयर के साथ, हमने समझाने के लिए केवल चार तीन लिया, तो जैसे चार तीन लिया तो यहाँ क्या हो जाएगा, चार माइनस तीन एक पूर्णांक है, ये अगर होगा तो ये देगा, तो चार माइनस तीन एक पूर्णांक है, चार माइनस तीन में से एक घट गया तो एक एक पूर्णांक है, एक एक पूर्णांक है, पूर्णांक है कि नहीं है, एक देखिए इस सेट में है तो पूर्णांक है। अब अगर चार तीन का उल्टा तीन चार इसमें होगा चार तीन का उल्टा तीन चार इसमें होगा तो सममित होगा, नहीं तो सममित नहीं होगा। तो हम कहेंगे कि फॉर चार तीन का उल्टा तीन चार, तीन चार के लिए लेंगे तो तीन चार जब कहेंगे तो संबंध ये बन जाएगा, तीन माइनस चार एक पूर्णांक है, तो ये क्या हो जाएगा, तीन माइनस चार एक पूर्णांक है, एक पूर्णांक है, ठीक है ना। अब तीन में से चार जाएगा तो माइनस एक, एक पूर्णांक है। अब माइनस एक इस सेट में है कि नहीं है, माइनस एक इस सेट में है, तो सेट में है इसलिए ये क्या हो जाएगा सब। अब आप ऐसा मत समझिए यहाँ प्लस एक आया है, ये माइनस एक आया है, सममित नहीं है ना, इससे रिलेटेड नहीं है। जो आया वो इस सेट में है कि नहीं है वो डिटरमाइंड करेगा सममित है कि नहीं, इसका वैल्यू डिटरमाइंड नहीं करेगा। इस सेट में होना चाहिए, यही ना चेक करते थे, उसी सेट में होना चाहिए। तो जो रिजल्ट आया इस सेट में है, जो रिजल्ट आया इस सेट में है, चार तीन का उल्टा तीन चार इसी सेट में है, इसलिए ये पूर्णांक है, ठीक है ना, सॉरी सममित है। ऐसे किसी भी पेयर के लिए आप एग्जाम्पल लेकर के चेक कर सकते हैं। तो सममित के लिए कहेंगे कि A B belongs to R, this implies that B A belongs to R, ठीक है, अतः सममित है, अतः क्या है, सममित है। अब ऐसे ही हम लोग किसके लिए चेक कर लेंगे, ऐसे ही सेम प्रोसेस से हम लोग चेक कर लेंगे संक्रमक के लिए। तीसरा हमारे पास क्या है, संक्रमक के लिए, किसके लिए, संक्रमक के लिए। चलिए चेक कर लेते हैं संक्रमक के लिए। संक्रमक के लिए कोई ऑर्डर ले लीजिए, दो ठो वाले ऑर्डर ले लेते हैं, जैसे एक तीन ले लिया और हमने क्या ले लिया, अब देखिए एक तीन तो तीन से स्टार्ट होने वाला लेंगे, एक तीन मतलब तीन से ही स्टार्ट होने वाला लेंगे, तो तीन एक, एक तीन तीन एक, तो क्या देगा, एक एक देना चाहिए, यही ना होगा। संक्रमक अगर होगा तो इस कंडीशन को सेटिस्फाइड करेगा, एक तीन तीन एक तो हमें क्या देगा, एक एक। अच्छा एक तीन का मतलब क्या है, एक तीन मतलब देखिए ए यक्स वाई मतलब यक्स माइनस वाई, तो एक तीन मतलब एक माइनस तीन, तो एक माइनस तीन, सॉरी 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 एक माइनस तीन, और यहाँ तीन माइनस एक, तीन माइनस एक मतलब तीन माइनस, सॉरी तीन एक है तो तीन माइनस एक हो जाएगा, तीन माइनस एक, ठीक है ना। तो एक तीन में से जाएगा माइनस दो, माइनस दो तो इसमें है ना, तीन माइनस एक मतलब क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब यहां से एक एक के लिए चेक करेंगे तो एक एक मतलब एक माइनस एक, एक में से एक जाएगा जीरो, तो क्या जीरो इसमें है, देखिए एक तीन मतलब एक माइनस तीन, एक माइनस तीन मतलब माइनस दो, माइनस दो इसी सेट में है। तीन एक, अब देखिए तीन से स्टार्ट होने वाला खोजिए, कोई भी हो कोई दिक्कत नहीं है, तो तीन से स्टार्ट होने वाला खोजिए, तीन एक तीन एक मतलब दो, तो इसी सेट में है, मतलब ये वाला इस सेट में है, ये वाला इस सेट में है, क्योंकि माइनस दो दो तो इसी सेट में है ना, तो ये होगा तो ये भी होगा, ये भी होगा, ये है तो ये भी होगा, ये भी होगा, अर्थात ये ये इस सेट में है। तब हमें क्या मिला आउटपुट, एक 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 मतलब जीरो, जीरो भी इसी सेट में है, तो जीरो भी इसी सेट में जब है तो ये संक्रमक है कि नहीं, मतलब इसका इसका पेयर ये आया, ये इसी सेट में है, ये मतलब जीरो, एक तीन का मतलब माइनस दो इसमें है, तीन एक का माइनस दो इसमें है, तो ये जो आउटपुट हमें दिया एक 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 का मतलब जीरो इसी में है ना, तो ये ये इसमें है, इसका आउटपुट भी इसी में है, इसलिए ये संक्रमक है। ऐसे आप किसी भी संख्या के लिए चेक कर सकते हैं, सबके लिए क्या होगा, संक्रमक होगा। तो कहेंगे हम लोग A B belongs to R, B C belongs to R, this implies that A C belongs to R, ठीक है ना। अतः क्या है, संक्रमक है। हमने इसको एग्जाम्पल के थ्रू अच्छे से आपको समझाया है, संक्रमक है। आपको एग्जाम्पल में बहुत सारी चीजें नहीं लिखनी है, केवल ऐसे ही लिख देना है, ठीक है ना। ये ये एक नंबर में आएगा तो ऐसे लिख दीजिए, दो नंबर में आएगा तो डिटेल में समझा दीजिए उसको, आसानी से समझ में आएगा, ठीक है ना। तो I hope ये क्वेश्चन नंबर फोर आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके, ठीक है। बड़े बड़े सवाल हैं, थोड़ा समझाने में समय जा रहा है, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है कि किसी विशेष समय पर किसी नगर के निवासियों के लिए एक समुच्चय में निम्नलिखित संबंध आर हैं। देखिए पहले के पांचवें में ढेर सारे सवाल दिए हुए हैं, उन सभी सवालों को हम लोग लगाते हैं, <clears throat> देख लेते हैं। आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, आसानी से आप लोग समझ जाएंगे। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर पहले में पांचवा है और उस पांचवे में ए है। ए का एक रिलेशन दिया है कि एक्स वाई, देखिए करा है कि किसी विशेष समय पर किसी नगर के निवासी जो हैं वो समुच्चय में निम्नलिखित संबंध आर द्वारा, मतलब एक नगर है, उस नगर के जितने निवासी हैं वो एक समुच्चय आर में समुच्चय आर बना लिया और उसमें एक संबंध निकाला। मतलब एक गांव है, उस गांव में जितने लोग हैं सबका समुच्चय बनाया और एक संबंध इसने लिखा कि X Y such that X तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करते हों। X Y such that X and Y एक ही स्थान पर कार्य करते हों, एक ही स्थान पर कार्य करते हों।
ये बताइए करते हो। पूछ रहा है कि ये सममित है, संक्रामक है कि नहीं है, ये आप हमें बताइए। तो सबसे पहले चेक करते हैं सममित के लिए। सममित के लिए क्या होता है? स्वयं का संबंध स्वयं से होता है। अर्थात अगर हम कहेंगे एक्स एक्स लेते हैं, एक्स एक्स अगर लें या वाई वाई लें या जेड जेड लें, मतलब जितने गांव के लोग हैं किसी को भी एक ले लीजिए, तो यक्स वाई का मतलब यक्स वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है। एक्स एक्स का मतलब हो जाएगा, बताइए, एक्स दे एक्स वाई था तो यक्स वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है, तो यक्स यक्स का मतलब यक्स और यक्स एक ही स्थान पर कार्य करता है, यक्स और यक्स एक ही स्थान पर कार्य करता है, पर कार्य करता है। और ये सत्य है कि नहीं? दो आदमी नहीं है, एक ही आदमी है। एक्स एक्स मोहल्ले में एक ही जो भी आदमी था वो एक है, यहाँ दो आदमी नहीं है, एक ही आदमी है। तो एक आदमी एक ही जगह पे काम कर सकता है ना, कि अलग-अलग कर सकता है? नहीं कर सकता। देखिए एक्स कोई नहीं है, यक्स मोहल्ले के नागरिक हैं, और कह रहा है कि यक्स और यक्स मतलब यक्स वह आदमी और वही आदमी एक ही स्थान पर कार्य कर सकता है। तो ये बात तो सत्य है, ये बात तो सत्य है, क्योंकि एक आदमी दो जगह पे कार्य नहीं कर सकता। अतः ये क्या है? सत्य है, सत्य है। और सत्य है मतलब सममित संबंध है, सॉरी सममित के लिए नहीं, माफी चाहते हैं, स्वतुल्य के लिए। ये स्वतुल्य है, ठीक है ना, स्वतुल्य, स्वतुल्य संबंध है। अच्छा चलिए अब हम चेक कर लेते हैं किसके लिए, सममित के लिए। अब हम चेक करते हैं किसके लिए, सममित के लिए। सममित के लिए बताइए क्या है, सममित के लिए उसका उल्टा वहां होना चाहिए। जैसे यक्स वाई एक ही स्थान पे कार्य करते हों, यही ना है यक्स वाई, तो वाई यक्स भी वहां होना चाहिए, तभी कहते हैं सममित। तो यक्स वाई का मतलब क्या है, एक्स और वाई एक ही स्थान पर कार्य करते हैं, यक्स और वाई एक ही स्थान पर कार्य करते हो, पर कार्य करते हो, ठीक है ना। और वाई एक्स का मतलब क्या है, वाई और एक्स एक ही स्थान पे कार्य करते हो, एक ही। अगर दोनों बात सत्य है, दोनों बात सत्य है तो वो क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा, सत्य हो जाएगा, मतलब सममित होगा। अब समझिए एक्स और वाई एक ही जगह पे कार्य कर रहे हैं, तो वाई और यक्स भी तो उसी जगह काम कर रहे होंगे, बस नाम इधर उधर से करने से क्या स्थान बदल जाएगा? नहीं। जैसे राम और मोहन मेरे घर पे, राम और मोहन मेरे घर पे काम कर रहे हैं, इस समय राम और मोहन मेरे घर पे काम कर रहे हैं, तो इस समय मोहन और राम भी, मोहन और राम मेरे ही घर पे काम कर रहे होंगे, दोनों साथ साथ हैं, अर्थात यक्स वाई, यक्स वाई और वाई यक्स है साथ साथ। यक्स और वाई एक स्थान पे कार्य कर रहा है, यानी वाई और यक्स भी तो एक ही स्थान पे कार्य कर रहा है, सेम ही बात है ना, इधर से उधर से कह दिया है, ठीक है ना। तो ये भी जो संबंध है ये क्या है, सममित है, क्योंकि दोनों कंडीशन ये, ये समान कंडीशन है, सममित है। समझ पाए कि नहीं, दोनों एक ही चीज है। तीसरा कंडीशन है संक्रमक के लिए, संक्रमक के लिए, संक्रमक के लिए इसको समझते हैं। संक्रमक के लिए हम ले लेते हैं एक्स वाई, एक्स वाई, तो एक्स वाई का मतलब है एक्स और वाई एक ही स्थान पर कार्य करते हो, एक ही स्थान पर कार्य करते हो, ठीक है। अब देखिए संक्रमक के लिए इसका लास्ट जो होता है उससे शुरुआत करते हैं, तो इसका लास्ट है वाई, तो वाई जेड ले लेते हैं। वाई जेड का मतलब होगा वाई और जेड एक ही स्थान पर कार्य करते हो, एक ही स्थान पर कार्य करते हैं। अब देखिए जो बीच बीच वाला होता है उसको गायब करते हैं, वाई वाई वाला गायब करेंगे, क्या बचेगा, एक्स जेड। तो एक्स जेड मतलब यक्स और जेड एक ही स्थान पर कार्य करने चाहिए। अगर ऐसा है तब संक्रमक है, नहीं है तो संक्रमक नहीं है, कार्य करते हैं। अब ये आप बताएंगे संक्रमक है कि नहीं। अब समझिए, अगर आ, राम और मोहन एक जगह पे कार्य कर रहे हैं, एक, एक ही जगह पे कार्य कर रहे हैं, और मोहन और सोहन भी उसी जगह कार्य कर रहे हैं। देखिए राम मोहन एक जगह कार्य कर रहे हैं साथ साथ में, तो मो-, और मोहन और सोहन भी साथ साथ कार्य कर रहे हैं, इसका मतलब तीनों तो एक ही जगह कार्य कर रहे होंगे। राम मोहन सोहन तीनों तो एक ही जगह कार्य कर रहे होंगे। अगर राम मोहन एक जगह कार्य कर रहा है, मोहन सोहन एक जगह कार्य कर रहा है, मतलब जहां राम कार्य कर रहा है वहां मोहन कार्य कर रहा है, और जहां मोहन कार्य कर रहा है वहीं सोहन भी कार्य कर रहा है। इसका मतलब राम और सोहन दोनों एक ही जगह कार्य कर रहे हैं, ये तीनों एक ही जगह कार्य कर रहे हैं, तीनों में राम और सोहन दोनों हो गए तो दोनों भी तो वही हैं, अर्थात दोनों एक ही का जगह काम कर रहे हैं। उसी प्रकार एक्स वाई एक स्थान पे कार्य करते हैं, वाई जेड उसी स्थान पे कार्य करता है, तो Y Y cancel, Ram Ram cancel, X Z, यक्स जेड भी तो वही होगा, वही कार्य कर रहा होगा, अतः यह संबंध सही है। देखिए यही तो कह रहा है यक्स जेड मतलब यक्स और जेड अगर एक स्थान पे कार्य कर रहे होंगे तो सही है, तो यक्स जेड एक ही स्थान पे कार्य कर रहे हैं, क्यों? यक्स वाई वाई जेड एक स्थान पे कार्य कर रहा है तो तीनों एक स्थान पे कार्य कर रहे हैं, मतलब यक्स और जेड भी वही कार्य कर रहा है, अतः संक्रमक संबंध है, संक्रमक संबंध है। ठीक है, ये कैसा संबंध है? संक्रमक। तो पहले वाले में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सवाल था, छोटा लग रहा था लेकिन समझाने में समय गया। नोट कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। आसान आसान क्वेश्चन है, ठीक है ना, थोड़ा समझना है केवल। सममित संक्रमक अब तो आप आई थिंक पूरा पूरा कर लेंगे, कहीं से कोई डाउट नहीं आएगा, क्लियर कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए <clears throat> नेक्स्ट करते हैं, दूसरा संबंध देखते हैं बी वाला। इसमें अब यहाँ पे बहुत डिटेल में हम आपको नहीं समझाएंगे, अब तो समझ गए होंगे। दूसरा जो संबंध है बी वाला, वो कह रहा है क्या दिया है रिलेशन कि X Y such that X और वाई एक ही मोहल्ले में कार्य करते हैं। ठीक है, दिया है X Y such that X और वाई एक ही मोहल्ले में कार्य करते, एकदम वही सवाल है, बताइए। बस वहां एक जगह दे दिया था, यहां मोहल्ला दे दिया है, मोहल्ले में कार्य करते हैं, तो इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, एकदम सेम सेम तरीके से आप कहेंगे कि तीनों है, सममित, संक्रमक और, अ, स्वतुल्य तीनों है। क्यों कहेंगे कि स्वतुल्य, जैसे वहां पे कहा स्वतुल्य, बस जहां एक ही था जगह वहां एक ही मोहल्ला है और कुछ नहीं है। स्वतुल्य, सममित और संक्रमक है, संक्रमक है। क्यों? अगर हम केवल यक्स लें तो यक्स यक्स एक ही मोहल्ला, मतलब कोई आदमी दो जगह मोहल्ले में काम नहीं कर सकता, अकेला आदमी दो मोहल्ले में कैसे काम करेगा एक साथ? नहीं कर सकता। तो एक आदमी उसी मोहल्ले में काम कर सकता है। अगर यक्स और वाई उसी मोहल्ले में काम कर रहे हैं तो वाई और यक्स भी उसी मोहल्ले में काम कर रहे होंगे, क्योंकि दोनों का उल्टा है ना। एक्स वाई, राम और मोहन हमारे यहाँ काम कर रहे हैं तो मोहन और राम भी तो हमारे यहाँ उसी समय काम कर रहे होंगे, सेम सेम चीज है, तो सममित हो गया। और संक्रमक के लिए जो कंडीशन हमने आपको बताया यहाँ पे, एकदम वही कंडीशन इसको बताएं। अब बार बार बताएंगे तो दिक्कत होगी, बोरिंग लगेगा, बिल्कुल भी एकदम उसी तरीके से इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। ठीक है, सी देखते हैं, एक्स वाई से ठीक ठीक सात सेंटीमीटर लंबा है। ऐसे समझिए तीसरा सी वाला समझने लायक है। कहेंगे कि आर बराबर दिया है X Y such that X Y से सात सेंटीमीटर लंबा है। समझ लेते हैं, ठीक है ना। ये बता रहा है। अच्छा, जैसे तीन हमने ले लिया, एक्स ले लिया, वाई ले लिया, जेड ले लिया, समझ जाएंगे तीनों। कह रहा है कि यक्स वाई से सात सेंटीमीटर लंबा है। अगर हमने कह दिया यक्स वाई ऑर्डर पेयर बनाया तो कहा इसका मतलब यक्स वाई ऑर्डर पेयर का मतलब यक्स वाई से सात सेंटीमीटर लंबा है। अगर ऑर्डर पेयर हमने वाई जेड बनाया, वाई जेड वाले से सात सेंटीमीटर लंबा है। फिर अगर हमने वाई वाई को कट कर देंगे, लास्ट में हमें यक्स जेड मिलेगा, तो यक्स जेड का मतलब यक्स जेड वाले से सात सेंटीमीटर लंबा है, यही तो होगा। तो यह पहले इन तीनों को यहां बना लेते हैं। यक्स वाई वाले से सात सेंटीमीटर लंबा है। अगर हम कह दें यक्स वाला उनचास सेंटीमीटर का है, सपोज कर लेते हैं उनचास सेंटीमीटर का, तो वाई वाला इससे सात छोटा होगा क्योंकि यक्स वाला सात बड़ा है, तो वाई वाला कितना होगा, बयालीस सेंटीमीटर का होगा, सात छोटा है। फिर कह रहा है जेड वाला, देखिए वाई और जेड की जब बात करेंगे तो वाई जेड की बात करेंगे, वाई वाला सात बड़ा होगा, जेड वाला सात छोटा होगा, तो जेड वाला सात छोटा होगा तो ये पैंतीस सेंटीमीटर हो जाएगा। तीनों के माप हमने यहां दे दिया है, यक्स वाई वाले से सात सेंटीमीटर बड़ा है, वाई जेड वाले से भी सात सेंटीमीटर बड़ा है। अब आप समझ जाएंगे बाकी सब चीजें। स्वतुल्य चेक करते हैं, स्वतुल्य है, जाहिर सी बात है स्वतुल्य नहीं है, स्वतुल्य संबंध नहीं है। क्यों? स्वतुल्य संबंध के लिए एक्स एक्स होना चाहिए। एक्स एक्स का मतलब क्या है? एक्स एक्स का मतलब है यक्स यक्स से सात सेंटीमीटर लंबा है। अब क्या यह संभव है? यक्स यक्स मतलब ये यक्स उनचास अपने आप से ही सात सेंटीमीटर लंबा हो जाए, क्या ऐसा संभव है? नहीं है, संभव नहीं है, क्योंकि कोई आदमी अपने आप से बड़ा नहीं हो सकता, तो ये स्वतुल्य नहीं है। दूसरा चेक करते हैं सममित, सममित संबंध। अच्छा, सममित संबंध के लिए क्या होता है? X Y is equal to Y X होना चाहिए। अगर X Y belongs to R है तो वाई एक्स भी आर में होना चाहिए, यही होता है ना। तो यक्स वाई का मतलब है कि यक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा है, यक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा है, लेकिन वाई एक्स का मतलब है वाई एक्स से सात सेंटीमीटर बड़ा है। तो क्या वाई वाला एक्स से सात सेंटीमीटर बड़ा है? नहीं बड़ा है, वाई वाला तो छोटा है सात सेंटीमीटर। यक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा है, लेकिन वाई वाला यक्स से सात सेंटीमीटर छोटा है, बड़ा कहाँ है? अगर यक्स why are में तो वाई एक्स भी आर में होता तब सममित होता। यक्स why are में मतलब यक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा है, Y X belongs to R मतलब वाई एक्स से सात सेंटीमीटर बड़ा है, लेकिन वाई एक्स से सात सेंटीमीटर छोटा है, अतः सममित संबंध नहीं है।
क्यों नहीं है? क्योंकि, क्योंकि एक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा है, बड़ा है, तब वाई एक्स से सात सेंटीमीटर छोटा होगा, छोटा होगा, ठीक है ना। तीसरा चेक करना है हमें किसके लिए बताइए? संक्रमक के लिए। तो संक्रमक के लिए क्या हो जाएगा बताइए? संक्रमक संबंध के लिए, संक्रमक संबंध के लिए ऐसा होता है, देखिए एक्स वाई हो वाई जेड हो, ये इंप्लाइज कर जाए, बीच वाला गायब, यक्स जेड, यक्स वाई मतलब यक्स वाई से सात सेंटीमीटर लंबा है तो यक्स वाई से सात सेंटीमीटर लंबा है। वाई जेड का मतलब वाई जेड से सात सेंटीमीटर लंबा है तो वाई जेड से क्या है, सात सेंटीमीटर लंबा है। ये उनचास, ये बयालीस, ये पैंतीस, ये सात इससे बड़ा है, ये सात इससे बड़ा है, ठीक है ना। अब हमें मिला क्या, एक्स जेड मिला। एक्स जेड मतलब यक्स जेड से सात सेंटीमीटर लंबा हो, तो यक्स जेड से सात नहीं चौदह सेंटीमीटर लंबा है। बताइए एक्स जेड से कितने सेंटीमीटर लंबा है, चौदह सेंटीमीटर लंबा है। एक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा, वाई जेड से सात सेंटीमीटर बड़ा, तो यक्स जेड से सात सेंटीमीटर बड़ा होता तब सममित हो, संक्रमक होता, लेकिन यहाँ यक्स जेड से चौदह सेंटीमीटर बड़ा है, इसलिए ये संबंध संक्रमक संबंध नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहां लिखेंगे एक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा है और वाई जेड से सात सेंटीमीटर बड़ा है, तब, तब यक्स जो है वो जेड से चौदह सेंटीमीटर बड़ा है, और रहना कितना चाहिए था बड़ा, सात सेंटीमीटर, तब संक्रमक होता, इसलिए यक्स जेड से चौदह सेंटीमीटर बड़ा है, अतः संक्रमक नहीं है, अतः संक्रमक नहीं है, ठीक है ना। तो ये हमारे पास हो गया संक्रमक नहीं है। नोट कर लीजिए, पहले के पांचवा का सी सरल सरल है, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाइए, दिमाग लगा करके काम करेंगे। मैथ दिमागों का विषय है, अच्छे लोगों का विषय है, जो इसे पढ़ेगा एकदम फ्रेश शार्प माइंड, मजा आएगा, ठीक है। नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग डी देखते हैं, डी भी देख लेते हैं, आसान है सब, थोड़ा सा समझने लायक है, इसलिए समझाने में समय जा रहा है।
डी क्या कह रहा है, डी कह रहा है कि <clears throat> देखिए डी कह रहा है कि जो रिलेशन है वो एक्स वाई सच डेट क्या है, एक्स वाई की पत्नी है, एक्स वाई की पत्नी है। तो ये तो आप आसानी से समझ पाएंगे। बताइए ध्यान से, स्वतुल्य है नहीं है, स्वतुल्य है, स्वतुल्य के लिए चेक कर लेते हैं, स्वतुल्य नहीं है ये, क्यों नहीं है ध्यान से देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। स्वतुल्य के लिए क्या होता है, स्वयं का रिलेशन स्वयं से, यानी यक्स का रिलेशन यक्स से, और यक्स यक्स का मतलब क्या होगा, स्वतुल्य के लिए एक्स यक्स होता है ना, स्वयं का रिलेशन स्वयं से, x x belongs to R होना चाहिए, और इसका मतलब है, इसका मतलब है यक्स यक्स की पत्नी है, मतलब स्वयं अपने आप का पत्नी कैसे हो सकता है, यानी ये आर में नहीं है, यक्स यक्स की पत्नी नहीं है, ठीक है ना, पत्नी नहीं है। तो ये कहानी हुआ। स्वतुल्य ये नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि यक्स यक्स का पत्नी नहीं हो सकता स्वतुल्य के लिए। अब चेक करते हैं सममित के लिए, सममित के लिए, सममित के लिए क्या होता है, एक्स वाई बिलोंग्स टू अगर आर है तो वाई एक्स भी बिलोंग्स टू आर होना चाहिए। X Y belongs to R, X Y का मतलब है एक्स वाई की पत्नी है, एक्स वाई की पत्नी है, तो वाई एक्स भी आर में रहना चाहिए, लेकिन वाई एक्स आर में नहीं है। वाई एक्स का मतलब हो गया, वाई एक्स का मतलब हो गया वाई एक्स की पत्नी है, तो अगर यक्स वाई की पत्नी है तो वाई एक्स का पति होगा, पत्नी कहाँ होगा, ठीक है, यक्स वाई की पत्नी है तो वाई एक्स का क्या होगा, पति होगा, अतः ये संबंध आर में नहीं है, पत्नी नहीं हो सकती, नहीं हो सकती, ठीक है ना। क्यों, क्योंकि वाई एक्स का पति है, पति है, अतः संक्रमक संबंध नहीं, सॉरी अतः सममित संबंध नहीं है, सममित संबंध नहीं है, ठीक है ना। अब तीसरा चेक करते हैं संक्रमक के लिए, संक्रमक के लिए। अब संक्रमक के लिए देखिए तीन लोग लेंगे, अगर x Y belongs to R हो, यानी यक्स वाई की पत्नी है, पत्नी है। अगर Y belongs to Y Z ले तो वाई जेड तो संभव ही नहीं है इस केस में। क्यों संभव नहीं है, ऐसे समझिए, तीन लोगों को लीजिए। अगर सीता राम की पत्नी है, सीता राम लिख दिए, इसका मतलब इस संबंध के अनुसार सीता राम की पत्नी है, इस संबंध में जैसे हमने एक्स वाई लिखा तो यक्स वाई की पत्नी है, ऑर्डर्ड पेयर सीता राम लिख दिया तो सीता राम की पत्नी है। फिर अगर हम राम ऑर्डर्ड पेयर कुछ लिखें तो राम तो पत्नी हो ही नहीं सकते, राम तो पति है, तो राम कहाँ ही संबंध बना पाएंगे। तो जैसे सीता राम अर्थात सीता राम की पत्नी है, फिर राम से स्टार्ट होने वाला चाहिए। तो राम जैसे हमने कुछ लिख दिया, मोहन सोहन कुछ भी लिख दिया, तो राम मोहन का पत्नी है, तो क्या राम पत्नी हो सकता है? नहीं हो सकता। राम क्यों पत्नी नहीं, राम तो यहाँ पति है ना, तो पति पत्नी कैसे बन सकता है? तो सीता राम, राम मोहन, तो ये, ये संबंध संभव ही नहीं है। क्यों? क्योंकि राम पत्नी नहीं हो सकती। तो यही लिखने जा रहे हैं कि x Y belongs to R अर्थात यक्स वाई की पत्नी है, तो Y Z does not belongs to R. क्यों? क्योंकि वाई पति है, ठीक है ना, या फिर ऐसे लिखिए वाई पुरुष है, इसलिए ये संभव नहीं है। समझ पाए? अतः क्या है, ये पेयर ही संभव नहीं बन पा रहा है, अतः संक्रमक नहीं है। संक्रमक के लिए क्या होता, एक्स जेड की भी पत्नी होती, तो ये पेयर ही नहीं बना, इसलिए हमने इसको क्या बोल दिया, संक्रमक नहीं है, संक्रमक नहीं है। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ऐसा संभव ही नहीं है, संभव नहीं है, इसलिए संक्रमक नहीं है। नोट कर लीजिए वीडियो पॉज करके, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। I hope आप लोग लिख लिए होंगे। ई वाला देखते हैं, ठीक है। ई वाला क्या है, पहले के पांचवें में ई वाला कह रहा है कि संबंध दिया एक्स वाई, एक्स वाई के पिता है। क्या दिया है, X Y such that X Y के पिता है। ये आप लोग बताएंगे, ये तो अगर बाकी सब समझे होंगे तब ये तो एकदम आसान लग रहा होगा। स्वतुल्य नहीं है, स्वतुल्य नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर हम ले x x, x x R रहना चाहिए, स्वतुल्य के लिए एक्स यक्स आर में रहना चाहिए, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। यक्स यक्स मतलब यक्स यक्स का पिता है, कोई आदमी अपने आप का पिता नहीं हो सकता, क्योंकि X X does not belong to R, अर्थात यक्स एक्स का पिता नहीं हो सकता। बताइए, कोई आदमी स्वयं का पिता हो सकता है? नहीं हो सकता, अतः ये संबंध संभव नहीं है, तो स्वतुल्य नहीं है। दूसरा चेक कर लेते हैं, दूसरा चेक कर लेते हैं सममित के लिए। सममित के लिए तो सममित के लिए क्या है बताइए, एक्स वाई अगर आर में है तो इसका मतलब होगा, इसका मतलब होगा एक्स वाई का पिता है, यही ना होगा। अगर यक्स वाई है तो वाई एक्स भी आर में होना चाहिए, तो वाई एक्स क्या आर में है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर यक्स वाई का पिता है तो वाई एक्स का पिता नहीं हो सकता, वाई एक्स का पुत्र होगा। यक्स वाई का पिता है तो वाई एक्स का पिता कैसे हो सकता है? एक्स वाई का पिता है तो वाई एक्स का पिता नहीं हो सकता, वाई एक्स का पुत्र हो सकता है। ठीक है, इसका मतलब वाई एक्स का पिता है, पिता है, संभव नहीं है, संभव नहीं है, अतः सममित भी नहीं है। बताइए, अगर यक्स वाई अर्थात एक्स वाई का पिता है, वाई एक्स संभव ही नहीं है, X Y does not belongs to R, Y X R में नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वाई एक्स का पिता होता तब आर में होता, लेकिन वाई एक्स का पिता नहीं हो सकता। अगर एक्स वाई का पिता है तो वाई एक्स का पुत्र होगा। क्यों? क्योंकि वाई एक्स का क्या है? पुत्र है। वाई एक्स का क्या है? पुत्र है। तीसरा हम लोग देख लेते हैं क्या है, संक्रमक के लिए। संक्रमक के लिए अब चेक कर लेते हैं संक्रमक का कंडीशन क्या है। संक्रमक के कंडीशन के लिए एक्स वाई का पिता है, sorry X Y belongs to R, इसका मतलब यक्स वाई का पिता है न, यही तो संबंध है। वाई से स्टार्ट करने वाला लेते हैं तो वाई जेड मतलब Y Z belongs to R होना चाहिए, तो वाई जेड का मतलब वाई जेड का पिता है, वाई जेड का पिता है। अब देखिए वाई वाली कैंसिल करेंगे, बीच वाले कैंसिल होंगे, तो यक्स जेड अगर बिलोंग्स टू आर होता है, इसका मतलब यक्स जेड का पिता है। ये होता तब तो संक्रमक है, ये होता तो संक्रमक है, लेकिन क्या ये संभव है? ऐसे समझिए, राम मोहन का पिता है, अगर मोहन का पिता है और मोहन सोहन का पिता है, सोहन का पिता है, तो क्या राम सोहन का पिता हो सकता है? क्या राम सोहन का पिता हो सकता है? पिता है? नहीं हो सकता। देखिए राम मोहन का पिता है, मोहन सोहन का पिता है, अर्थात राम जो है वो सोहन का क्या हो जाएगा? नात हो जाएगा। समझिए, यहां ये इसका पिता है, ये इसका पिता है, तो ये इसका पिता कहां हो सकता है? नहीं हो सकता है। ये तो इसका दादा हो जाएगा ना, सोहन क्या हो जाएगा? दादा, दादा, राम क्या हो जाएगा? दादा हो जाएगा। सोहन क्या हो जाएगा? नाती हो जाएगा। तो राम सोहन का पिता नहीं हो सकता। एक्स ऐसे यक्स वाई का पिता है, वाई जेड का पिता, तो यक्स जेड का पिता कहाँ हो सकता है? एक्स की तो पदवी बढ़ गई ना, अतः कहेंगे जो संभव नहीं है, जो संभव नहीं है, अतः संक्रामक नहीं है, ठीक है, अतः संक्रामक नहीं है। तो ऐसे आपको लिख लेना है, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर पाँच पहले का, और पहले के पचवे का पचवा था। नोट कर लीजिए, आसान आसान क्वेश्चन है, बस आपको थोड़े समझने हैं, ठीक है ना। आपको केवल क्या करना है, समझना है। अगर समझेंगे तो बेसिक आपको एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा, फिर आगे कोई भी समस्या नहीं होगी। तो I hope आज की इस video में जो भी चीज़ें आपको बताई गई हैं बहुत ही आसान से आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अब हम होप आशा करते हैं कि आगे जितने भी सममित, संक्रामक या फिर स्वतुल्य से संबंधित क्वेश्चन हैं वो आपको डाउट में नहीं डालेंगे, क्योंकि इतने एग्जाम्पल हमने सेकंड वाले में किया, फिर यहाँ ढेर सारे क्वेश्चन किए, तो सभी क्वेश्चन कर लिए हैं। अब आपको बहुत ही अच्छे से स्वतुल्य, सममित और संक्रामक संबंध समझ में आ गए होंगे। अब इसके आगे के जो सवाल है वो हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट video में देखेंगे। तब तक बेस्ट ऑफ लक।